आप लोगों ने आनंद मोहन का नाम सुना होगा और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। ये बिहार राज्य के एक बाहुबली नेता यानी कि पॉलिटिशियन है। अभी हाल ही में जेल से रिहा हुए हैं। उम्र कैद की सजा काट रहे थे। पहले इन्हें फांसी दी गई थी और उसके बाद आप देखिए उम्र कैद में वो बदल दी गई थी। अब इन्हें रिहा कर दिया गया है। तो इनके जो विपक्ष वाले हैं वो आप देखिए बिहार सरकार पर, नीतीश सरकार पर आरोप लगा रहे हैं कि आनंद मोहन को रिहा करने के लिए बिहार सरकार ने कानून में परिवर्तन किया है। और बहुत सारे लोग आप देखिए इनके जो सपोर्टर हैं वो ये कह रहे हैं कि गुजरात में 2002 में जो दंगे हुए थे उसमें जो आप देखिए हत्यारे थे, उन दंगों के आप देखिए जो दोषी थे उन्हें गुजरात सरकार ने कुछ समय पहले रिहा कर दिया गया था। तो वो रिहा हो सकते हैं तो आनंद मोहन रिहा क्यों नहीं हो सकते हैं? दोनों पक्षों के आप देखेंगे कि अपने अपने तर्क हैं। और आप देखिए जब आप लोग इसी इस तरह के किसी पद पर होते हैं तो आपके चाहने वाले भी होते हैं, ना चाहने वाले भी होते हैं, पसंद करने वाले भी होते हैं, ना पसंद करने वाले भी होते हैं। लेकिन आज हम लोग आनंद मोहन के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेंगे। इनका पारिवारिक बैकग्राउंड क्या रहा है और आप देखेंगे इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहा है और आप देखेंगे इनसे जो विवाद जुड़े हुए हैं उन्हें भी हम देखेंगे और किस मामले में इन्हें सजा हुई थी उस पर भी बात करेंगे और किस कानून के तहत इन्हें रिहा किया गया है उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। कुछ और पिक्चर देख लीजिए। ये आनंद मोहन है, ये आप देखिए इनकी पत्नी है, ठीक है। और इस तरह से आप देखेंगे अगर बिहार की हम लोग बात करें तो आप लोग आप अपनी स्क्रीन पर, ये हमारा प्यारा भारत है, ये है बिहार, पटना इसकी राजधानी, इसकी सीमा आप देखिए नेपाल से लगती है अंतर्राष्ट्रीय राज्यों में आप देखेंगे उत्तर प्रदेश, झारखंड और पश्चिम बंगाल से लगती है, तीन राज्यों से लगती है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 243 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका बिहार फैला हुआ है। आनंद मोहन का जन्म 26 जनवरी 1956 को बिहार के सहरसा जिले के नवगछिया गांव में एक स्वतंत्रता सेनानी परिवार में हुआ था। और आनंद मोहन के दादा एक स्वतंत्रता सेनानी थे, उनके पिता परिवार के मुखिया थे। और आनंद मोहन के 17 साल की उम्र में बिहार में जे.पी. आंदोलन शुरू हुआ था और जिसके कारण आप देखिए कि इंदिरा गांधी को अपनी सत्ता भी खोनी पड़ी थी। और आप देखते हैं कि जो नीतीश कुमार हो, लालू प्रसाद यादव हो, सुशील मोदी हो, ये सभी जे.पी. आन्दोलन से ही निकले हुए नेता हैं। तो उन्हीं में से आप देखिए आनंद मोहन भी है। यहीं से उनके राजनीतिक करियर की शुरुआत हुई और कहते हैं कि बिहार की राजनीति की दो चीजों पर चलती है, पहली जाति और दूसरी दबंगई। और आनंद मोहन ने भी इन्हीं दोनों चीजों का सहारा लिया और राजनीति में कदम रखा। इनका अगर पूरा नाम आप लोग देखें तो आनंद मोहन सिंह इनका पूरा नाम है। इनकी पत्नी का नाम लवली आनंद है, जो पूर्व में सांसद भी रह चुकी हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में लवली आनंद और बेटे chetan anand हाल ही में राजद में शामिल हुए और जिसके बाद चुनाव में बेटे की जीत भी हुई थी, आनंद मोहन के बेटे की जीत भी हुई थी। अस्सी के दशक में बाहुबली नेता बन चुके थे आनंद मोहन और 1990 में राजनीति में कदम रखा इन्होंने। अस्सी के दशक में ही बिहार में आनंद मोहन बाहुबली नेता बन, बन गए थे। उन पर कई मुकदमे भी दर्ज हुए थे और आनंद मोहन को उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार तीन महीने के लिए जेल जाना पड़ा था। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ नब्बे में कि विधानसभा चुनाव में आनंद मोहन जनता दल के टिकट पर महिषी से चुनाव लड़े और कांग्रेस के लहतान चौधरी को बासठ हजार से ज्यादा वोटों से इन्होंने चुनाव लड़ाया। और आप देखिए अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना होता है तो कम से कम उम्र आपकी 25 साल होनी चाहिए और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। आपकी उम्र अगर 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, वोट डालने भी आप लोग जानते होंगे। और लोकसभा सदस्य का चुनाव भी अगर लड़ना है तो 25 साल कम से कम उम्र, उम्र रखी गई है, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं है। और इसका चुनाव भी डायरेक्ट मतदाता यानी कि जनता के द्वारा होता है। ये वो समय था जब देश में मंडल आयोग को लागू किया गया था और जिनमें से सबसे अहम बात थी कि सरकारी नौकरियों में ओबीसी वर्ग यानी कि पिछड़ा वर्ग को 27% आरक्षण देना, और जिसे जनता दल ने भी समर्थन दिया था। लेकिन आनंद मोहन ने इस आरक्षण का पुरजोर विरोध किया था। उन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे में जनता दल से अलग होकर अपनी अपना, अपनी पार्टी बना ली और आप देखेंगे कि जिसका नाम बिहार पीपुल्स पार्टी यानी कि बीपीपी रखा और आनंद मोहन ने बाद में समता पार्टी से हाथ मिला लिया था। फिर आप देखिए यहां से इनकी जिंदगी बदलती है। डीएम की हत्या के मामले में मौत की सजा मिली थी इन्हें। और जिस समय आनंद मोहन ने अपने चुनावी राजनीति शुरू की थी उसी समय उन्नीस सौ चौरानवे में मुजफ्फरपुर में बाहुबली नेता छोटन, छोटन शुक्ला की हत्या हो गई और आनंद मोहन और छोटन शुक्ला की दोस्ती काफी गहरी थी और आनंद और उनके अंतिम संस्कार में भी पहुंचे थे आनंद। और छोटन, छोटन शुक्ला की अंतिम यात्रा के बीच से एक लाल बत्ती की गाड़ी गुजर रही थी और जिस गाड़ी में सवार थी गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया, लाल बत्ती की गाड़ी देख भीड़ भड़क उठी और जी कृष्णैया को पीट पीट कर लोगों ने मार डाला। और जी कृष्णैया की हत्या का आरोप आनंद मोहन पर लगा और आनंद मोहन का आ, पर आरोप लगा कि उन्हीं के कहने पर भीड़ ने डीएम की हत्या कर दी थी।
और आनंद की पत्नी लवली आनंद का नाम भी आया था। इस मामले में आनंद मोहन को जेल हो गई थी और 2007 में निचली अदालत ने उन्हें मौत की सजा सुना दी थी। और आनंद मोहन देश के सबसे पहले ऐसे पूर्व सांसद और पूर्व विधायक हैं जिन्हें मौत की सजा मिली थी। हालांकि पटना हाईकोर्ट ने दिसंबर 2008 में मौत की सजा को उम्र कैद में बदल दिया था। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने जुलाई 2012 में पटना हाईकोर्ट के फैसले को बरकरार रखा था। तो आप समझ सकते हैं कि किस्मत कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, लक कह लीजिए, उनके साथ पहले फांसी की सजा हुई, फिर आप देखते हैं कि उम्र कैद में बदल गई और अब आप देखेंगे उन्हें रिहा कर दिया गया। नीतीश सरकार ने जेल नियमावली में बदलाव किए। जय जेल मैनुअल संशोधन का लाभ। बिहार सरकार ने 10 अप्रैल 2023 को बिहार कारा हस्तक 2012 के नियम चार सौ इक्यासी एक का में संशोधन करके उस वाक्यांश को हटा दिया जिसमें सरकारी सेवक की हत्या को शामिल किया गया था। और इस संशोधन के बाद अब ड्यूटी पर तैनात सरकारी सेवक की हत्या अपवाद की श्रेणी में नहीं गिनी जाएगी, बल्कि यह साधारण हत्या मानी जाएगी। और इस संशोधन के बाद आनंद मोहन के परिहार की प्रक्रिया आसान हो गई, यानी कि निकलने की, क्योंकि इस सरकारी अफसर की हत्या के मामले में ही आनंद मोहन को सजा हुई थी और ये रिहा हो चुके हैं। इनके द्वारा कुछ किताबें भी लिखी गई हैं। गोपालगंज की तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की हत्या के मामले में उम्र कैद की सजा भुगत रहे पूर्व सांसद आनंद मोहन की लिखी कहानी पर्वत पुरुष दशरथ काफी फेमस है। और जेल में सजा काटने के दौरान आनंद मोहन ने दो पुस्तकें लिखी, कैद में आजाद कलम और स्वाधीन अभिव्यक्ति लिखी, जो प्रकाशित भी हो चुकी हैं। कैद में आजाद कलम को संसद के ग्रंथालय में भी जगह दी गई है। तो एक छोटी सी कहानी आप लोग शॉर्ट biography कह सकते हैं आनंद मोहन की है, जिनकी वजह से आप देखें बिहार की राजनीति और देश की राजनीति गरमाई हुई है अभी।